हेलो एब्रिबन, वेलकम टू माई चैनल, चटपटे किस्से मीठी कहानिया, मैं हूँ नूतन, और आज मैं बनाने वाली हूँ कचोरिया, वो भी सूजी से, सूजी से बनने वाली ये कचोरिया, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी होती है, इने फ्राई किया जाता है हाई हीट पे तो ये ओयल भी बहुत कम अब्जॉब करती है, तो चलिए शुरू करते हैं, आज का अपना चटपटा किस्सा, और देख लेते हैं इसके इंग्रीडियंट्स सबसे पहले मैंने गैस स्टोप पे ले लिया है दो कप पानी, इस पानी को हमें बॉयल करना है, इसमें मैंने एट कर दिया है तेल, कोई भी तेल आव इसमें एट कर सकते हैं अब मैं इसमें एट कर रही हूँ थोड़ी सी अजवाइन, और साथ में स्वात के अनुसार थोड़ा सा नमक, अब इन सारी चीजों को मैं कर देती हूँ, मिक्स और मिक्स करने के बाद हमें वेट करना है इस पानी में अच्छे से बॉयल हो आनी का देखे कुछ देर के बाद पानी उबल रहा है, इस समय पे मैं इसमें एट कर रही हूँ एक कप सूजी, ध्यान रखे जितनी आप सूजी ले रहे हैं, उसका दुगना ही आपको पानी लेना है और सूजी डालते ही आपको इसे तुरंट चलाना शुरू कर देना है, वरना सूजी में गुख्लिया पड़ जाएंगी, तो इसे तब तक चलाते रहें, जब तक सूजी एक डो के फॉर्म में ना आ जाए मैंने यहाँ पे नॉमल सूजी ली है, जो बहुत सारे ब्रांट्स में आजकल मार्केट में अवैलिबल है, खुली सूजी इसके लिए ना लें, वो कई बार पतली या मोटी हो सकती है देखिए सूजी को हमें कंटिनियूसली चलाते रहना है जब तक सूजी सारा पानी अब्जोप करके एक डो के फॉर्म में ना आ जाए देखिए सूजी ने सारा पानी अब्जॉब कर लिया है इस समय पे मैं फ्लेम को कर देती हूँ और उसके बाद भी मैं इसे थोड़ी देर तक चलाती रहूंगी क्योंकि कड़ाई काफी गरम है नहीं तो सूजी नीचे लग जाएगी अब देखिए सूजी एक डो के शेप में आ गई है अब हमें इसे एक प्लेट में ट्रांसफर कर देना है तांकि सूजी जल्दी ठंडी हो सके देखिए मैंने सूजी को कर लिया है एक प्लेट में ट्रांसफर अब हमें इस सूजी को ठंडा होने के लिए छोड़ देना होगा इसे हमें इतना ठंडा करना है कि हम इसे आसानी से छूँ सके देखिए इस समय पे सूजी ठंडी हो चुकी है मैं अब इसे आटे की तरह नीट करके इसे चिकना कर लूँगी इसे बाइंड करना होगा हमें जैसे हम आटे को गूते हैं पिल्कुल वैसे ही अपने हातों की मदद से मैंने सूजी को बाइन करने के लिए ओईल या पानी का यूज नहीं किया है इसी तरह से मैं हाथों से इसे नीट कर चुकी हूँ अब मैं कर लेती हूँ आगे की तैयारी मैंने यहाँ पे ले लिए हैं कुछ मीडियम साइस के आलू और थोड़ी सी मटर यह आलू और मटर दोनों मैंने बॉइल करके ले लिए हैं अब इने में मैश कर लेती हूँ देखिए मैने अपने हाथों की मदद से आलू को मैश कर लिया है और मटर को भी मैने एक पोटेटो मैशर की हेल्प से मैश करके दोनों को मिला दिया है अब मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी और साथ में एक बड़ा प्यास बारिक-बारिक कटा हुआ कसूरी मेथी को मैंने तवे पे भूल लिया था और फिर हतेलियों की मदद से मैंने उसके जो स्टेम है वो हटा लिये है और पत्तों को क्रश करके इसमें डाल दिया है अब मैं एट कर लेती हूँ मसाले मैंने लिया है थोड़ा सा चाट मसाला और साथ में मैंने लेती हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर अब मैं डाल रही हूँ इसमें धनिया पाउडर अब मैं इसमें एट कर रही हूँ थोड़ा सा भुने जीदे का पाउडर और सांथ में थोड़ा सा गरम मसाला मसाले आप अपने टेस्ट के अकार्डिंग इसमें कमजादा कर सकते हैं सांथने मैंने डाल लिया है स्वात के अनुसार नमक अब मैं इसमें डाल लई हूँ, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च, आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं, अब मैं इन सारी चीजों को कर लेती हूँ, बहुत अच्छे से mix, देखिए मैंने सारी चीजों को mix कर लिया है, अब हम बना लेंगे कचु बना एंधे जैसे हम पराटे के लिए बनाते है करे बना लिये जगे वैसे हमें करीजा की स्टफिंग जगं मैं इसमें अधेले में धरीके पख़ला दीजे, देखिए मैंने इसे seal कर दिया है, अब मैं इसे कचोरी का round shape दे देती हूँ धीरे धीरे से, अगर seal करते समय कहीं से stuffing बाहर निकल भी रही है, तो अब थोड़ा सा सूजी लेके उसे दुबारा से हाथों से चिकना कर सकते हैं, देखिए बन गई है कचोरी, इसी तरह से मैंने तैयार कर ली है, काफी सारी कचोरियां, अब हम इसे deep fry कर लेते हैं, deep frying के लिए मैंने कड़ाई में ले लिया है, gas stop पे oil, हम इन कचोरियों को high heat पे fry करेंगे, अब मैं डाल देती हूँ इसमें इस तरह से कचोरियां, बहुत जादा कचोरियां एक साथ ना डालें, क्य चुरू में धाई से 3 मिनट के लिए हम इने high heat पे fry करेंगे, उसके बाद आप 30 सेकंड के लिए जैसे इन में color आ जाए, इने low heat पे रख दें, बस उसके बाद कचोरियां fry हो जाएंगी, आप इन कचोरियों को पहले दिन बना के fridge में store कर सकती हैं, उसके बाद अगले दिन अ देखें लग रही है ना बहुत अच्छी, ये कचोरियां बहुत कम oil absorb करती हैं, और बहुत tasty होती हैं, मैदे की कचोरियों से काफी जादा healthy भी हैं, तो आप भी इन कचोरियों को बनाईए, खाईए, खिलाईए, मैं मिलती हूँ आप से अपने next वीडियो में, तब तक के लि